Hello everybody, welcome to UGC NET 247. This is Anjali, your mentor for paper 2 education. I hope आप सभी लोग बहुत बहुत अच्छे होंगे और आप लोगों ने पढ़ना भी स्टार्ट कर दिया होगा। Okay, hello, good afternoon Tanya Pandey. Yes, good afternoon everybody. तो जो बच्चे नए हैं हम उन्हें बता देते हैं कि हम लोग यहाँ पर क्या पढ़ रहे हैं। पेपर 2 education का आपका यूनिट 1 एजुकेशनल स्टडीज, जिसका नाम क्या है, शैक्षिक अध्ययन, ये एक यूनिट का नाम है। और उसमें भी आपका जो सब टॉपिक है वो हम क्या पढ़ रहे हैं आज, फिलॉसफी वाला पार्ट, दर्शन वाला पार्ट, ठीक है। जिसमें लास्ट क्लास में हम लोगों ने क्या पढ़ा था, ब्रांचेस ऑफ फिलॉसफी, दर्शन की जो मेन 3 शाखाएं हैं वो हम लोग लास्ट क्लास में कवर कर चुके हैं। आज हम लोग यहाँ पर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक देखने वाले हैं जो कि क्या है, इंडियन स्कूल्स ऑफ फिलॉसफी। यानी कि आप देखेंगे आपका जो सिलेबस है, आपने अगर वो देखा हो, उसमें आपके इंडियन और वेस्टर्न यानी कि आपके भारतीय और पश्चिमी जो विद्यालय हैं दर्शन के, उनके जो सब टॉपिक्स हैं वो आपके सिलेबस में हैं। तो उनको समझने से पहले एक हम लोग बेस बनाते हैं, then फिर हम लोग आज ही आपका इंडियन फिलोसफी स्टार्ट कर देंगे। सो आप लोग रेडी हैं? ठीक है। तो सबसे पहले हमें क्या देखना है कि आपके पास दो फिलोसफीज हैं यहाँ पर, Indian schools of philosophy, western schools of philosophy, यानी कि भारतीय और पश्चिमी विद्यालय, है ना, पश्चिमी विद्यालय या स्कूल कुछ भी बोल सकते हैं इसको। इनके बीच में हम एक डिफरेंस देख लेते हैं कि आखिर इनके बीच में डिफरेंस क्या है, फिर उसके बाद आप चीजों को आसानी से कनेक्ट कर पाएंगे। तो यहाँ पर जो मेन डिफरेंस है जो इन दोनों को अलग करती है वो क्या है, तो आपके जो इंडियन फिलोसफीज हैं उनका झुकाव कहाँ पर है, ज्यादातर वो आपके स्पिरिचुअल यानी कि आपके आध्यात्म की तरफ ज्यादा झुके हुए हैं, ठीक है। वो मेटाफिजिकल कॉन्सेप्ट्स को आध्यात्म के बेसिस पे एक्सप्लोर करते हैं। जैसे कि वहां सबसे इंपॉर्टेंट जो पॉइंट आपको दिखता है वो क्या दिखता है, मोक्ष का, ठीक है, मोक्ष, लिबरेशन। और वहीं अगर मैं वेस्टर्न फिलोसफीज की बात करूं, यानी कि पश्चिमी जो हमारी फिलोसफीज है, पश्चिमी दर्शन की, इसके विपरीत वो क्या बेसिस मानती हैं, वो बहुत ही लॉजिकल होती हैं, उन्हें तर्क चाहिए, ठीक है, प्रूफ, रीजन, मतलब एम्पिरिकल ऑब्जर्वेशन, वो सभी इस पे बेस्ड होती हैं। ये एक मोटा मोटा डिफरेंस आज अगर आप समझ लेंगे तो आप आगे जब मेरे साथ ये फिलोसफीज पढ़ेंगे आपको वो समझने में काफी आसानी होगी। अब यहाँ पर जो हम लोगों ने इनके बीच में अंतर देखा, उसमें एक चीज हम लोगों ने यहाँ पर देखी, वो क्या है, अगर मैं यहाँ पर बात करूं तो आपकी जो इंडियन फिलोसफी है यानी कि आपका भारतीय ठीक है, भारतीय अगर मैं फिलोसफी की बात करूं, भारतीय दर्शन, उसका जो अल्टीमेट एम क्या हो जाता है, वो हो जाता है मोक्ष, है ना। मोक्ष से आपका मतलब क्या है, जो आप बार बार जन्म लेते हो, मरते हो, ठीक है, बर्थ डेथ रीबर्थ, ये जो पूरा साइकिल है, है ना, बर्थ डेथ रीबर्थ, इस पूरे साइकिल से बाहर निकलना, ये आपकी बताती हैं इंडियन फिलोसफीज। तो इनका मेन एम कहाँ पर होता है, इस पूरा बर्थ और रीबर्थ के साइकिल से बाहर निकलने का रास्ता। तो अलग अलग जो आपकी फिलोसफीज आप मेरे साथ पढ़ेंगे उसमें चाहे वो बुद्धिज्म हो या वेदांत हो, किसी ने इसको निर्वाण बोला है, कैवल्य बोला है, अपने अपने तरीके से और अपने अपने फिलोसॉफिकल बेस दिए हैं यहाँ पर। तो अल्टीमेट आपको एक मोटा मोटा एम समझ में आ गया कि आप इंडियन फिलोसफीज जब पढ़ेंगे तो वहां पर उनका जो मेन फोकस होता है वो कहाँ होता है, आपको बर्थ रीबर्थ के साइकिल से बाहर निकालना, वो इस मेटाफिजिकल कॉन्सेप्ट पर जोर देती हैं। वहीं आपकी जो वेस्टर्न फिलोसफीज होती हैं वो बहुत ही तर्क वितर्क, ठीक है, हर चीज का कारण, रीजन और आपका एम्पिरिकल ऑब्जर्वेशन, इसकी बात करती हैं। I hope आपको ये एक बेसिक डिफरेंस मोटा मोटा क्लियर हो गया होगा। अब हम आगे बात करेंगे आपका जो मेन सिलेबस है, जहां से कॉन्सेप्ट आते हैं। अब आपको अगर ये चीज समझ में आ गई है तो वो काफी हेल्पफुल होगी जो हम आगे पढ़ने वाले हैं उसमें। ओके, तो अच्छा, आप लोगों में से कितने लोग हैं जो सिलेबस देखकर आए हैं यहाँ पे, जिन्होंने ugc net education की अगर मैं बात करूं अपने पेपर 2 की, उसका सिलेबस देखा है? आप में से कितने लोग हैं जो सिलेबस देखकर आए हैं, बताइए? सिलेबस देखा है ना आपने? आप लोगों ने सिलेबस देखा है, सभी लोगों ने देखा होगा I hope. तो अब आप मुझे बताइए कि आपके सामने कुछ इंडियन स्कूल्स ऑफ फिलोसफी दिख रहे होंगे, हिंदी में भी देख लेते हैं, भारतीय दर्शन, जिनसे क्वेश्चंस आपके ugc net के पेपर में बनते हैं। ठीक है, राहुल मंडल बोल रहे हैं उन्होंने सिलेबस देखा है, बिल्कुल बहुत अच्छी बात है। मैंने आपको स्टार्टिंग से ही एक चीज बताई है, आपका सिलेबस आपके हाथ में होना चाहिए, है ना। जब तक आपको सिलेबस नहीं पता होगा आप चीजों को नहीं समझ सकते। तो हम यहाँ पर अब अपने मेन मुद्दे पर आ गए हैं कि आपका जो सिलेबस है, देखो हम लोगों को दर्शन फिलॉसफी से ugc net का एग्जाम नहीं क्लियर करना है, हमें निकालना है एजुकेशन से। तो यहाँ पर एजुकेशन से रिलेटेड अगर मैं बात करूं तो आपकी जो इंडियन स्कूल ऑफ फिलोसफी है ना, यानी कि जो आपका भारतीय दर्शन, यहाँ पर आपको ना दो शाखाएं दिख रही होंगी, यानी कि इनके फर्दर डिवीजन है। और अब डिवीजन का कोई तो आधार होगा, है ना, किसी आधार पे, किसी बेसिस पे ही तो डिवाइड किया गया होगा इनको। क्या है वो बेसिस, उसकी हम लोग अब बात करेंगे। तो देखते हैं यहाँ पर आपको दो टर्म दिख रहे होंगे, ऑर्थोडॉक्स, हेटेरोडॉक्स, आस्तिक और नास्तिक। अगर मैं आप लोगों से पूछूं कि आप लोग आस्तिक से क्या समझते हो, नास्तिक से क्या समझते हो, यहाँ पर इंडियन फिलोसफीज की ये दो डिविजन्स हैं, इनकी हम बात करेंगे। अब पेन का कलर चेंज कर लेते हैं, हाँ ये ठीक है। आप लोग बताइए तब तक फटाफट, मैं आप लोगों से पूछूं आस्तिक और नास्तिक, तो इससे आप क्या समझेंगे? आपको कुछ समझ में आ रहा है? आप अपना बताइए। आस्तिक और नास्तिक से हम नॉर्मली क्या समझते हैं? हम नॉर्मली ये समझते हैं ना कि आस्तिक का मतलब क्या है, आस्तिक का मतलब क्या है? जो भगवान में मानता हो, और नास्तिक का मतलब क्या होता है? जो भगवान में नहीं मानता। आप लोग ऐसा ही समझते होंगे, लेकिन यहाँ पर आपको एक करेक्शन करना है। यहाँ पर जो हम लोगों ने इंडियन स्कूल ऑफ फिलोसफी का डिवीजन किया है, जो बंटवारा किया है, और आस्तिक और नास्तिक में आस्तिक को हम बोल रहे हैं यहाँ पर क्या? ऑर्थोडॉक्स, और नास्तिक को हम क्या बोल रहे हैं? हेटेरोडॉक्स। तो यहाँ पर जो डिवीजन है वो भगवान या ईश्वर के बेसिस पे नहीं है। यहाँ पर जो डिवीजन है वो किसके बेसिस पर है? आपके वेदास, आपके जो वेद हैं, ठीक है, ये है आपका बेसिस ऑफ डिवीजन। यानी कि वेद को मानने वाले, उनके आधार पर आपके दो स्कूल्स डिवाइड हो जाते हैं इंडियन स्कूल्स ऑफ फिलोसफी में। पहले हैं आपके आस्तिक, जिन्हें हम बोल रहे हैं ऑर्थोडॉक्स, एंड दूसरे हैं आपके नास्तिक, जिनको हम क्या बोल रहे हैं? हेटेरोडॉक्स। यानी कि ये जो आस्तिक है वो किसमें मानते हैं? वेदों में, ठीक है, वेदों में। वहीं जो आपके नास्तिक हैं वो वेदों में नहीं मानते, ये मानते हैं। तो इस बात को बिल्कुल आपको अच्छे से समझ लेना है कि यहाँ पर जो बेसिस ऑफ डिवीजन है वो है आपका Vedas, only and only Vedas, ठीक है। अब यहाँ पर आप लोग मुझे बताएंगे, हिंदी में भी चलो देखते हैं, हमारे सिलेबस में कौन कौन से हैं। देखो यहाँ पर साफ साफ लिखा है, वेद, नास्तिक दर्शन वेदों की प्रमाणिकता को स्वीकार नहीं करते, वही आस्तिक दर्शन वेदों की प्रमाणिकता को मानते हैं। अब आस्तिक के सब डिविजन्स हैं, नास्तिक के आपके सब डिविजन्स हैं। अब आप लोग मुझे बताएंगे कि हमारे सिलेबस में क्या क्या है।
कौन कौन से स्कूल्स हैं हमारे सिलेबस में? सब कुछ तो नहीं पढ़ना होता है, सिर्फ सिलेबस का ही तो पढ़ना होता है, सब कुछ तो आप नहीं पढ़ने बैठोगे ना। तो हमारे जो सिलेबस में है वो क्या क्या है? वो है आपका सांख्य। आप यहाँ स्पेलिंग देख सकते हैं, यहाँ पर आपको एन भी लिखा मिल सकता है, अदरवाइज एन भी लिखा मिल सकता है, तो दोनों वो सही है। इसको सांख्य भी प्रोनाउंस कर सकते हैं आप लोग, सांख्य भी, बट दोनों एक ही चीज है, चाहे वो एम हो या एन हो। और क्या है हमारे सिलेबस में? यस बताएंगे आप लोग, योग है या नहीं है? कौन था अभी जो बोल रहा था सिलेबस देखा है उन्होंने? आप लोग बताइए हमारे सिलेबस में क्या है? सांख्य है, योग है, क्या न्याय है, वैशेषिका है, आपका मीमांसा, वेदांत, क्या ये स्कूल्स हैं या नहीं? इसमें से मैं ही बता देती हूँ, चलिए आपका क्या है, वेदांत। तो अगर मैं ऑर्थोडॉक्स की बात करूं तो हमारे जो सिलेबस में है वो है सांख्य, योग और वेदांत, ठीक है, वेदांत। और वहीं अगर मैं नास्तिक की बात करूं, हेटेरोडॉक्स, जो कि वेदों की प्रमाणिकता को नहीं मानते, वो आपके हमारे जो सिलेबस में है वो है बुद्धिज्म, जैनिज्म। और अगर मैं चार्वाक की बात करूं तो ये हमारे ऑफिशियली सिलेबस में तो नहीं है, लेकिन कई बार आपके UGC net paper में मैच the following में ऑप्शंस में पूछ लिया जाता है कि बताओ चार्वाक कौन सा स्कूल है, आस्तिक या नास्तिक, बस इससे ज्यादा वो नहीं पूछेगा। तो आप अभी तक देख चुके हैं कि आपका चार्वाक क्या है, नास्तिक है। बस इतनी सी बात आपको याद रखनी है। तो हिंदी वाले भी समझ गए होंगे आपके सिलेबस का पार्ट क्या है। यहाँ पर नास्तिक की बात की जाए तो जैन है, बौद्ध है। वहीं आस्तिक की बात की जाए तो क्या क्या है आपका, न्याय है, वैशेषिक है, क्या बताया मैंने, नहीं है, सांख्य है, योग है, वेदांत है। तो ये है आपके सिलेबस का पार्ट और यहीं से हम लोग एक स्ट्रक्चर्ड तरीके से पढ़ाई स्टार्ट करेंगे। तो इतनी बात I hope आप सभी लोगों को क्लियर हो जानी चाहिए। अब यहाँ पर सांख्य फिलॉसफी को स्टार्ट करने से पहले कुछ उसका एक मोटी मोटी बात समझ लेते हैं, फिर उसके बाद हम सांख्य फिलॉसफी की बात करेंगे। यस, नास्तिक का एक, ठीक है, आप लोग क्या कह रहे हैं अजीत पाठक? अब सांख्य दर्शन को देखते हैं। तो सांख्य सबसे पहले अब आपके दिमाग में छप चुका है, ये क्या है, आस्तिक है, है ना, वेदास को मानता है। आस्तिक है कि नास्तिक है बताओ आप लोग, क्या है ये? हाँ, आप लोगों के कमेंट्स मुझे क्यों नहीं दिख रहे हैं?
हाँ, वेदास को मानता है। अब यहाँ पर देखिए तो सांख्य फिलॉसफी है, अगर मैं आपसे बोलूं, क्वेश्चन भी अगर मैं पूछूं कि सबसे ओल्डेस्ट स्कूल, सबसे प्राचीनतम हमारा जो विद्यालय है वो कौन सा है, तो आप क्या बोलोगे? सांख्य फिलॉसफी, सांख्य दर्शन, क्योंकि ये है आपका one of the oldest school in Indian philosophy. और वहीं इसके जो प्रोपाउंडर है वो कौन है? सेज कपिला। ये हो जाता है आपका बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट जो कि आपके पेपर में कई बार पूछ लिया जाता है कि सांख्य फिलॉसफी के प्रोपाउंडर कौन है, आपके सेज कपिला। अब ये जो आपकी सांख्य फिलॉसफी है ना, इसका जिक्र आपको भगवत गीता में भी मिलता है। एक बार क्वेश्चन आ चुका है आपके UGC net के एग्जामिनेशन में कि भगवत गीता में भी कौन सी एक फिलॉसफी है जिसका हम लोगों को वर्णन मिलता है, तो वो कौन सी है आपकी सांख्य फिलॉसफी, because वहां पर आपके जो सेज कपिल है ना, उनका वर्णन मिलता है, सेज कपिल। तो अब यहाँ पर एक और जो इसका अगला पॉइंट देखते हैं कि ये जो आपकी सांख्य फिलॉसफी है, कई विद्वानों ने क्या किया है, इस पर टिप्पणी दी है, है ना। टिप्पणी देना आप समझते हो ना कि मतलब आप अपनी टिप्पणी देते हो, कोई कमेंट्री दे रहे हो। तो वहीं पर जो सांख्य फिलॉसफी पर जो टिप्पणी दी है किसी ने, वो किसने दी है? ईश्वर कृष्ण ने। और उस टिप्पणी का आपका नाम क्या है? सांख्य करिका। ये भी हो जाता है आपका बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट कि सांख्य करिका किसने लिखी है और सांख्य करिका क्या है। अगर मैं आपसे पूछूं कि सांख्य करिका क्या है, ये एक कमेंट्री है, एक टिप्पणी दी गई है पूरी सांख्य फिलॉसफी पर, जो कि किसने दी है? ईश्वर कृष्ण ने। बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है आपका, जिसे आपको याद रखना है कि सांख्य करिका ईश्वर कृष्ण ने लिखी है, जिसमें कि इन्होंने एक पूरा टिप्पणी दी है। तो I hope आपको इतनी चीजें अभी तक क्लियर हो चुकी हैं और बाकी डिटेल में हम लोग सांख्य फिलॉसफी अपनी अगली क्लास में समझेंगे, because ये सांख्य फिलॉसफी कई लोगों को समझ आती नहीं है और इससे आपके पेपर में भर भर के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो बहुत ही अगर मैं आपके इंडियन फिलॉसफी में कोई फिलॉसफी को बोलूं कि जिससे बहुत ही ज़्यादा क्वेश्चंस आपके फ्रेम होते हैं, क्वेश्चंस बनते हैं, तो वो कौन सी फिलॉसफी होगी आपकी? सांख्य फिलॉसफी। इसे आप स्किप करना बिल्कुल अफोर्ड नहीं कर सकते। इसको पूरा आसान तरीके से बिल्कुल इसका जो सार है वो हम लोग देखेंगे अपनी नेक्स्ट क्लास में। Till then take care. और हाँ, हमारे पेड बैचेस स्टार्ट हो चुके हैं और हम लोग डेली मिलेंगे आपसे यूट्यूब पे इसी टाइम पे, that is 3 PM। तो 3 बजे आप लोग नेक्स्ट क्लास में भी एकदम तैयार होके आएंगे और सांख्य फिलॉसफी को हम लोग डिटेल में पढ़ेंगे। So till then thank you very much and take good care.